Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम Vikash Nehra. आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे AWS EC2 instance types के बारे में, और वीडियो के ला, लास्ट में अपन ये भी देखेंगे कि how to choose the right EC2 instance types for your need. तो आप, आप अपने बिजनेस के हिसाब से कौन सा instance type सेलेक्ट करें जो आपकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर दें, तो ये भी अपन जान, जानेंगे। सबसे पहले अपन जान लेते हैं EC2 instance types कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे instance type में ये पांच प्रकार के हैं। इन फ्यूचर और भी AWS यहाँ पे ऐड कर सकता है, लेकिन अभी के लिए इतने ही हैं। ओके, तो सबसे पहला है जनरल पर्पज, सेकंड है कंप्यूट ऑप्टिमाइज, थर्ड है मेमोरी ऑप्टिमाइज, फोर्थ है स्टोरेज ऑप्टिमाइज एंड फिफ्थ है एक्सेलरेटेड कंप्यूटिंग। ओके, तो सबसे पहले एक एक के बारे में अपन जान लेते हैं। इनके नीचे जो इनकी सीरीज़ लिखी हुई है तो यही आपको वहाँ पे AWS instance में आपको मिलेंगे। जब आप सर्च करोगे कि आपको जैसे जनरल पर्पज़ वाला चाहिए तो आप एट ए वन या टी वन या टी टू, टी टू लिखोगे तो तभी उससे रिलेटेड जो भी हैं वो वहाँ, वहाँ पे आएंगे। फिर इन, इनके साइजेज आएंगे, जैसे T two micro, T two small, T two large. Okay, जैसे आपको जनरल पर्पज़ में ही ज़्यादा RAM वाला या ज़्यादा CPU कोर वाला चाहिए तो वो वहाँ पे इसमें मिलेंगे। जैसे आपने टी टू लिख दिया, आगने आपने आगे लगा दिया T two dot small, T two dot large, तो उस हिसाब से वो आपको दिखाता रहेगा। तो जनरल पर्पज़ बेसिकली सिम जो भी स्मॉल बिजनेस हैं उनके लिए काम में लिया जाता है। एंड उसके बाद आते हैं कंप्यूट ऑप्टिमाइज। तो मैं इनका थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू दिखा देता हूँ, डीप में नहीं जाएंगे अपन। तो कंप्यूट ऑप्टिमाइज में क्या आगे क्या होता है कि जो AWS आपको ज़्यादा वी सी पी यू कोर वाले जो इंस्टांस है वो आपको प्रोवाइड करता है, जिनमें ज़्यादा CPU कोर हो, RAM इतनी ज़्यादा नहीं होती लेकिन जो इनका CPU कोर है वो ज़्यादा होता है, वी सी पी यू वो, वो अधिक होता है। ओके, तो वो डेडिकेटेडली आपको ये वाला आपको प्रोवाइड करेगा कंप्यूट ऑप्टिमाइज। ओके, उसके बाद आते हैं मेमोरी ऑप्टिमाइज। मेमोरी ऑप्टिमाइज वाले में क्या आगे क्या होता है कि आ, RAM आपको ज़्यादा मिलती है। अगर किसी को RAM की ज़्यादा नीड है कि मेरे को CPU कोर कम ही चलेगा लेकिन जो RAM है वो ज़्यादा होनी चाहिए, कि आप कोई ऐसा कोई प्रोग्राम रन कर रहे हो तो उसके लिए वो RAM कंज्यूम ज़्यादा करता है, तो आप ये मेमोरी ऑप्टिमाइज़ वाला इंस्टांस ले सकते हो। उसके बाद आता है स्टोरेज ऑप्टिमाइज़। तो जैसे कि, कि आ, किसी को इनपुट आउटपुट की जो रेट है वो वो ज़्यादा वाला चाहिए, तो क्या होता है कि AWS आपको जो इसमें होता है देखिए जैसे एच डी डी या एस एस डी जो अभी चल रहे हैं, तो एस एस डी में भी जो ऑप्टिमाइज एस एस डी है वो आपको प्रोवाइड कर देगा कि बिकॉज आपको स्टोरेज ऑप्टिमाइज इंस्टांस आपको चाहिए, तो इसलिए आप इसका भी ले सकते हो। तो ए AWS आपको आ, जो भी आ, अच्छी वाली एस एस डी ऑप्टिमाइज होती हैं वो आपको प्रोवाइड इसमें करता है। लास्ट वन है एक्सेलरेटेड कंप्यूटिंग। इसमें क्या होता है कि हाँ ये बे, बेसिकली जो जीपीयू जो ग्राफिक कार्ड वाले होते हैं या हाँ इसमें कि हाई पावर जो हार्डवेयर एक्सेलरेटेड कंप्यूटिंग आपको प्रोवाइड करता है, इंस्टांस प्रोवाइड करता है। इसमें मतलब हाँ जो वी सी पी यू को और जी पी यू भी इसमें ऐड होता है, अगर जो ग्राफिक कार्ड है वो भी ऐड होता है, जैसे एनवीडिया वगैरह जो ग्रा, ग्राफिक कार्ड होते हैं ना वो इसमें आपको मिलेंगे कि गेमिंग वगैरह के लिए या स्ट्रीमिंग वगैरह के लिए या और भी जो हाई लेवल के है जिनमें जीपीयू की नीड होती है उसके लिए आप ये वाला ट्राई कर सकते हो। चलिए उसके बाद यहाँ पे आते हैं जो इंस्टांस की जो साइज़ होती है, जैसे nano, micro, small, medium, large, X large, two X large. तो जै, जै जैसे मैंने यहाँ पे दिखा है ना ए वन, जैसे आप मान के चलो कि यहाँ पे है ए वन, तो ए वन के आगे A one dot small, A one dot large, तो सारे उनकी सीरीज़ आपको मिलेगी जब आप AWS में दे देखोगे। तो मैं आपको एक एग्जांपल के लिए दिखाई देता हूँ, मैं AWS के डैशबोर्ड में जाके आपको दिखाता हूँ। जब यहाँ पे आप जब आओगे तो यहाँ पे instance types लिखा हुआ है, इसमें जब आप आओगे तो जितने भी instance types हैं ये यहाँ पे सारे लोड होंगे, उसकी जो पर आवर बेस जो कॉस्ट लग रही है वो वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है। जैसे ये देखो जो टी वन सीरीज़ है उसमें देखो डॉट माइक्रो, या टी टू में देखो डॉट नैनो, टी टू में dot micro, dot small, dot medium, dot large, dot X large. तो इसमें क्या ये आ, जैसे ये इसमें CPU कोर है ना, वी सी पी यू बढ़ाते जाएंगे एंड जो इसकी जो मेमोरी वगैरह है वो भी इन इसमें इंक्रीज होती जाएगी। एंड इसके आगे यहाँ पे आपको जो पर आवरली बेस है वो लिनक्स के लिए आपको यहाँ पे जो उसकी प्राइसिंग वगैरह है वो यहाँ पे शो होती रहेगी एंड विंडोज़ के लिए अलग प्राइसिंग यहाँ पे दिखती है। जो लिनक्स बेस होते हैं ना उन उनकी प्राइसिंग पर सेकंड के हिसाब से होती है और विंडोज़ वाले की पर आवर के हिसाब से हाँ जो कॉस्ट है वो काउंट की जाती है, ठीक है। ऐसे ही आप जैसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो सबका होता है, जैसे C three dot four X large, C three dot two X large. तो उसमें क्या, जैसे इसमें तो टू एक्स लार्ज वाले में तो है एट सी पी यू, ओके, और पंद्रह जी बी यहाँ पे इसमें दिखा रहा है, और डॉट फोर एक्स लार्ज वाले में यहाँ पे सोलह वी सी पी यू है एंड तीस, मतलब ये उसका दोगुना कर दिया यहाँ पे। तो ऐसे ही सबका ही आपको यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे ये देखो लोड हो रहा है एंड यहाँ पे भी आपको ऊपर ये पेज पे मतलब इतने सारे पेजेस में या फिर आप यहाँ पे एक इन्होंने एक डेडिकेटेड पेज बना रखा है इंस्टेंस टाइप से रिलेटेड, एंड इसमें सारी इनकी जो सीरीज़ वगैरह वो जैसे जैसे ये टी टू वाली है तो टी टू वाली यहाँ पे सीरीज़ दे रखी है इन्होंने, टी टू का वो सारा कुछ यहाँ पे समझा रखा है कि इसमें आपको storage कौन सी मिलेगी, ई बी एस ओनली मिलेगी एंड मेमोरी वगैरह कितनी मिलेगी, वी सी पी यू कितने मिलेंगे आपको, तो यहाँ पे इन्होंने सारा कुछ बता रखा है। ओके, एंड एक WebSite भी आपको यहाँ पे मिलेगी। आप जब इस WebSite पे जाओगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप यहाँ पे रीजन सेलेक्ट कर सकते हो एंड इसमें आप कंपैरिजन कर सकते हो दो जो भी हैं। एक मैं यहाँ पे इसको एंड कर देता हूँ एंड यहाँ पे जैसे आ, आपने वहाँ मान लीजिए कोई रीजन सेलेक्ट कर लिया, उसकी प्राइसिंग वगैरह आपको जाननी है, इंस्टांस का यहाँ पे जैसे मेमोरी वाला करना है या वी सी पी यू वाला करना उस उस हिसाब से आपने कर लिया। कॉस्ट आपको जाननी है पर मंथ की या पर सेकंड की या हावरली, तो वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आ, ये बेसिकली है पेमेंट के लिए। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पे आप फिल्टर इसका लगा सकते हो। सेकंड है कि यहाँ पे जैसे आपने दो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए, मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ, वेट सेकंड, या फिर इसको रिलोड कर लेता हूँ मैं थोड़ा। ओके, यहाँ पे जैसे दो instance types हैं तो उनको मैं सेलेक्ट करके उनका कंपैरिजन करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, ये टी टू फोर ये है एंड इसका मैं करता हूँ इन दोनों का, या फिर मैं ये काम करता हूँ टी टू माइक्रो और T two four G nano का मैं कंपैरिजन करता हूँ। इन दोनों को मैंने कर लिया सेलेक्ट एंड कंपैरिजन पे मैंने क्लिक कर दिया, तो इन, इन ये दो दोनों आपको यहाँ पे दिखा देंगे कि इसमें जो मेमोरी है वो कितनी आएगी, इसमें कितनी आएगी, इसमें पॉइंट पाँच है, इसमें एक जी बी है। ओके, और जो लिनक्स की आपकी पर मंथ की कितनी कॉस्ट इसमें आ, आ आएगी एंड विंडोज़ की आपकी कितनी कॉस्ट इसमें आएगी, तो सारा सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो ये वाली साइट आप यहाँ पे देख सकते हो, या फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी इस, इसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये तो अपन ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। उसके बाद अपन देखते हैं कि यहाँ पे अपने को आ, क्या क्या चाहिए। जनरल पर्पज़ और कंप्यूट ऑप्टिमाइज ये वाला अपन ने यहाँ पे समझ लिया है। इसकी डिस्क्रिप्शन वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो कि आ, जो जनरल पर्पज़ है वो स्मॉल बिजनेस के लिए चाहिए चाहिए एंड जो कंप्यूट वाला है कि आपको हाई कंप्यूटिंग चाहिए, जो वी सी पी कोर है वो ज़्यादा वाला चाहिए, तो आप ये ये वाला ले ले सकते हो। एंड मेमोरी ऑप्टिमाइज में क्या होता है कि such a large scale in memory database and the real time big data analysis के लिए अपने को जो मेमोरी वगैरह वो ज़्यादा चाहिए होती है। तो जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पे सोलह वर्चुअल CPU and एक सौ अट्ठाईस जी बी और RAM RAM जो भी है मेमोरी आपको चाहिए। तो इसमें देखो RAM ज़्यादा है सोलह CPU कोर की बजाय। ओके, एंड ऐसे ही यहाँ पे storage वाले में हो तो होता है कि आपको जो एस एस डी का जो ऑप्टिमाइज्ड वर्जन है वो आपको यहाँ पे मिलता है। एंड यहाँ पे भी आपको दिखा रहा है provide up to N V M S S D, okay, eight N V M S S D, इसका कोई एस एस डी का होता होगा। ये लास्ट वाला है एक्सेलरेटेड कंप्यूटिंग। तो इसमें क्या होता है कि high performance computing capability for specific workload such as the machine learning, deep learning and video encoding. तो इसके लिए ये चाहिए होता है। तो ये मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है, पहले पहले भी एग्जांपल के तौर पर आपको दिखा दिए हैं। उसके बाद आते हैं अपन ये वाला जो क्वेश्चन है अपना कि how to choose the right EC2 instance type for your need. तो यहाँ पे है Workload रिक्वायरमेंट्स। तो आप अपने Workload के हिसाब से आप उसका जो instance types है वो सिलेक्ट करें। अगर आपको CPU आपका ज़्यादा कंज्यूम वाला हो तो आप फिर कंप्यूट ऑप्टिमाइज वाला इंस्टांस सेलेक्ट करें, या फिर अगर आपको RAM वगैरह ज़्यादा चाहिए तो फिर आप मेमोरी ऑप्टिमाइज वाले पे जा सकते हो, या फिर आपको इनपुट आउटपुट ज़्यादा चाहिए storage वाला आ, जो जो एसएसडी होता है वो फास्ट वगैरह होना चाहिए, तो फिर आप storage ऑप्टिमाइज वाले पे जा सकते हो। इंस्टांस की साइज़ आपको डिसाइड करनी पड़ेगी, या फिर इंस्टांस की साइज़ आप पहले स्मॉल ले सकते हो, फिर आजकल AWS में ऑटो स्केलिंग आता है तो वो आप यूज में ले सकते हो। तो इंस्टांस साइज़ स्टार्टिंग में आप एक में मेजर कर लें कि मैं मेरे को बस आठ CPU कोर का चाहिए या फोर सी फोर CPU का चाहिए, तो वो आप वहाँ पे सेलेक्ट कर लें। फिर इन फ्यूचर वो डाउनग्रेड अपग्रेड होता रहेगा। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप बाद में भी डिसाइड कर सकते हो। पहले अगर आपको पता नहीं कि हाँ कितना है, लेकिन जिस हिसाब से लोड आ रहा है उस हिसाब से आप उनको अपग्रेड भी कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद आते हैं थर्ड, उसके बाद आते हैं अवेलेबिलिटी पे। थर्ड वाला है ये, इसके अंदर आ, आप है ना ऑन डिमांड भी ले सकते हो या रिजर्व्ड भी ले सकते हो। ऑन डिमांड का है कि इसका जो कॉस्ट वगैरह है वो हावरली या पर सेकंड के बेस पे होता है। अगर आपको है कि आपका बिजनेस छोटा है एंड आपको एक साल दो साल के लिए चाहिए चाहिए तो फिर आप रिजर्व्ड इंस्टांस वाले पे जाएं, बिकॉज उसमें क्या आप एक ही साथ एक साल का ले सकते हो। एंड ऑन डिमांड वाले में क्या होता है कि वो पर आवर बेस बेसिक पे आपका जो कॉस्ट वगैरह है वो आपकी कटेगी। तो जब आप रिजर्व वाला लेते हो एक दो साल तीन साल के लिए तो आपकी जो कॉस्ट है वो पचास परसेंट से भी ज़्यादा आपको कम पड़ेगी। तो यहाँ पे भी आप कॉस्ट वगैरह बचा सकते हो। एंड कॉस्ट वाले में भी सेम यही मैंने बताया जो फोर्थ वाला है। उसके बाद आते हैं स्केलिंग। स्केलिंग आजकल हुआ हुआ है कि आप एक CPU कोर ले लो, मतलब एक जो स्मॉल इंस्टांस है वो ले लो, उसके बाद ऑटो स्केलिंग के थ्रू आप उसको इंक्रीज कर सकते हो। जैसे जैसे आपकी डिमांड आए उस हिसाब से ऑटो स्केलिंग में क्या इंस्टांस जो ऑटोमेटिकली जो आपका नंबर है वो इंक्रीज होता रहता है। तो उस ऑटो स्केलिंग के थ्रू आप ये वाली चीज़ें कर सकते हो। तो आप स्टार्टिंग में कम वी सी पी यू कोर लेके भी आप काम में चला सकते हो। उसके बाद आते हैं storage. storage देखो aws दो टाइप के देता है, एक तो देता है ई बी एस एक और एक होता है इंस्टांस स्टोर। तो सबसे जो अच्छा वाला होता है उस वो वो होता है ई बी एस, हाँ, लेकिन जो स्पीड वगैरह होती है वो इंसान इंस्टांस स्टोर में होती है। लेकिन वो ये कि ई बी एस टेम्परेरी जो है ना, ये इंस्टांस स्टोर है वो टेम्परेरी है। अगर आपने एक बार जो आपकी इंस्टांस वगैरह है उसको स्टोर वगैरह कर दिया तो वो उसमें जो भी डाटा वगैरह है वो डिलीट हो जाएगा। ए बी एस वाला आपको साइड में वॉल्यूम में वहाँ पे रहेगा। अगर आपने इंस्टांस अगर स्टॉप भी कर दिया है तो जो आ, आपका जो वॉल्यूम वाला वॉल्यूम वाला जो ऑप्शन होता है ना उसमें एक ई बी एस बना होता है, तो उसकी कॉस्ट भी आपकी लगती रहेगी, लेकिन वो बहुत माइनर होती है। हाँ, एंड वहाँ पे आपका डाटा भी सेव रहता है जब तक आप वो ई बी एस डिलीट नहीं करते। उसके बाद आता है networking में। networking में आप ऐसे इंस्टांस टाइप सेलेक्ट करें जी जिनकी networking परफॉर्मेंस अच्छी हो। एंड उसके बाद आते हैं अपन यहाँ पे आ, ये वेब एप्लीकेशन में कौन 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 से काम में ले सकते हैं अपन। तो इसमें जैसे ये सी सीरीज वाले हैं, सी फाइव डॉट लार्ज या C five dot X large वाला, इसका एंड इसका मैंने यहाँ पे बता रखा है, तो ये आप ज़रा देख लें। मैं आपको एग्जांपल के तौर पर यहाँ पे कुछ दिखा देता हूँ। मतलब सेम ही चीज़ है, बस जस्ट मैंने यहाँ पे इसको डाल दिया कि वेब एप्लीकेशन के लिए ये वाले आप ले सकते हो, जो टी टू वाले हैं ना, जो जनरल पर्पज़ में आते हैं, ये वाले आप यूज़ में ले सकते हो। बिग डाटा प्रोसेसिंग में ये वाले आप काम में ले सकते हो। एंड मशीन लर्निंग में जो लास्ट वाला था ना, ये अपना एक्सेलरेटेड कंप्यूटिंग वाला, वो वाली आप यूज़ में ले सकते हो। हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग में क्या होता है कि ये वाला है सी सीरीज़ वाले, सी सीरीज़ वाले आप यहाँ पे देख लेना कौन से वाले थे। सी सीरीज़ वाले यहाँ पे कंप्यूट ऑप्टिमाइज वा, ऑप्टिमाइज वाले में है। तो एंड उसके बाद आता है डाटाबेस। डाटाबेस में ये जो आर सीरीज़ वाले हैं, तो आर सीरीज़ और आई, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आर वाला कौन कौन से में था, मेमोरी ऑप्टिमाइज, ओके, एंड साथ में आई सीरीज storage ऑप्टिमाइज में भी यहाँ पे दे रखा है। उसके बाद आते हैं कि जैसे आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट हो तो उसके लिए भी आप ये टी थ्री मीडियम जो जनरल पर्पज़ में आते हैं, ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए, तो सारा कुछ मैंने यहाँ पे बता रखा है। मैं मशीन लर्निंग या गेमिंग सर्वर हो तो उसके लिए कौन सा आपको चाहिए, मे मेमोरी ऑप्टिमाइज चाहिए या फिर storage वाला चाहिए, तो यहाँ पे सा, सा, सारी चीज़ें मैंने आपके दे दे रखी है।
लास्ट में एक अपन क्वेश्चन क्वेश्चन भी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि अगर मेरी वेबसाइट पे डेली के वन लाख यूज़र आ रहे हैं तो मैं कौन सा instance type सेलेक्ट करूँ। तो इसके लिए आप C five dot C five dot nine X large वाला आप सेलेक्ट कर सकते हो, जिसमें आपको छत्तीस वी सी पी यू में मिलते हैं एंड बहत्तर जी बी इसमें RAM आपको मिलती है एंड इसके जो networking परफॉर्मेंस है वो भी हाई है। जैसे जैसे आप बड़ा CPU कोर वाला लोगे या मेमोरी वाला लोगे जो एक्स लार्ज हो तो उसमें आपको networking परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलेगी। तो इसी एग्जांपल का यूज़ करके आप अपने हिसाब से आप काउंट कर सकते हो। जैसे आपकी टेन के पर यूज़ पर डे के यूज़ यूज़र आपकी पे उस पर आ रहे हैं, वेबसाइट पे आ रहे हैं, तो उस हिसाब से आप जो वी सी पी यू वो डिसाइड कर सकते हो और RAM वगैरह भी आप डिसाइड कर सकते हो। एंड अगर आप इसका नहीं कर पा रहे हो तो फिर भी कोई नहीं है, आप एक स्टार्टिंग में एक इंस्टांस ले लें, उसके बाद ऑटो स्केलिंग के थ्रू अगर आपकी किसी दिन अगर आपकी साइट पे ज़्यादा लोड आ रहा है तो ऑटो स्केलिंग में क्या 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 होता है कि ऑटोमेटिक वो इंक्रीज होता जाता है, आपकी इंस्टांस एक और नई क्रिएट हो जाती है। तो इस वीडियो में यही बताना था एंड मैंने आपको ये जो बे, बेसिक था इसका आपको बता दिया है। और भी एडवांस है लेकिन वो ये वो सेम चीज़ें आपको बार बार सुनने को मिलेंगी कि हाँ जनरल पर्पज़ में इन बिजनेस के लिए काम में लिया जाता है ये ये, लेकिन जो बेसिक था वो मैंने आपको बता दिया है। एंड ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे जैसे आप instance type सेलेक्ट करते हो तो वहाँ पे आप आपने सीरीज़ डाल दी डॉट, उसके बाद स्मॉल स्मॉल लार्ज जो भी आपको लेना है वो आप वो वहाँ वहाँ पे आपको डालना होगा एंड उसके नीचे आपको दिखा देगा कि इसमें कितना आपको मिलेगा, इसमें क्या क्या आपको मिलेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।